Hello दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है fire and ice, जो कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोयम है। यह कविता इस विषय के इर्द गिर्द घूमती है कि जब किसी चीज़ को नियंत्रण के बाहर से चलाने की अनुमति दी जाती है तो मानवीय भावनाएं यानी कि इंसान की भावनाएं विनाशकारी होती है। वे एक व्यक्ति को नैतिक, मानसिक और शारीरिक रूप से नष्ट कर सकते हैं। कवि पाठकों पर छाप छोड़ता है कि अस्वस्थता, लालच, द्वेष, संघर्ष, रोष, घृणा, सहिष्णुता आदि जैसे भयानक परिणामों ये दुनिया के विनाश का कारण होंगी। तो चलिए पहले हम कविता पढ़ लेते हैं, फिर इसका व्याख्या जानेंगे। कविता कुछ इस प्रकार है। Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I have tasted of desire, I hold with those who favor fire. But if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. तो दोस्तों, कवि इस पोयम में दुनिया के अंत के बारे में लोगों के दो अलग अलग विश्वासों के बारे में कहते हैं कि कुछ लोग ये मानते हैं कि दुनिया Fire में यानी कि आग में जलकर खत्म होगा। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि बर्फ में जमकर मानव जाति का अंत होगा। यहाँ मैं बता देता हूँ आपको कि इस पोयम में Fire वर्ड का यूज़ एज अ डिज़ायर लिया गया है। डिज़ायर यानी कि इच्छा या कुछ पाने की चाह। और आई शब्द का उपयोग एज अ हेटर्ड लिया गया है, यानी घृणा को दर्शाने के लिए लिया गया है। पोयम में कवि कहते हैं कि अगर उन्हें Fire और आइस में किसी एक पक्ष को लेने को कहें, यानी किसी एक साइड को लेने को कहें, तो कवि उन लोगों के पक्ष में हैं जो कहते हैं कि यह दुनिया आग में खत्म हो जाएगी, क्योंकि उन्होंने इसका प्रभाव देखा है, यानी कि इंसानों की अनियंत्रित और अनंत इच्छाओं का परिणाम देखा है। पोएट देखते हैं कि इंसान के जितने भी इच्छाएं हैं वे सभी आग के स्वभाव के जैसे हैं, जो अपने फ़ायदे के लिए किसी को भी नुकसान पहुंचा सकता है। वहीं अगर इस दुनिया को दोबारा विनाश होने का मौका मिले तो इस मान्यता के अनुसार पता चलता है कि इस संसार को नष्ट करने के लिए बर्फ़ भी पर्याप्त है। और कवि बर्फ़ की प्रकृति की तुलना मनुष्य के घृणा भाव से करते हैं, क्योंकि जैसे बर्फ़ अपने लंबे संपर्क के साथ शरीर के एक हिस्से को शून्य बना सकती है, वैसे ही नफरत भी हमारे दिमाग और विचारों को शून्य कर सकती है और हमें असंवेदनशील और क्रूर बना सकती है। लेखक दुनिया के शाब्दिक अंत के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन वह उस शक्ति के बारे में भी बात कर रहे हैं जिससे मानव को एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने या नष्ट करना है। तो दोस्तों, ये था आपका poem fire and ice का फुल explanation. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you.